नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल vivek rana stocks with दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना ना भूलना ताकि कोई अपडेट आपसे मिस ना हो सके। साथ में आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा फॉलो कर सकते हो, सभी लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज बात करने वाला हूँ एक ऐसे PENNY STOCK के बारे में जिसके बारे में बहुत बार मैंने बात करी थी चैनल के माध्यम से। एंड कंपनी के क्यू वन नतीजे आउट हो चुके हैं, जहां कंपनी का जो कंपनी का जो NET PROFIT है 390% का जंप हमें देखने को मिलता है। और कंपनी के बारे में मैंने आपको बहुत बार बताया, कंपनी का नाम VIKAS ECOTECH SHARE है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि VIKAS ECOTECH SHARE में आपकी नेक्स्ट स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, स्टॉक में आप क्या करके चल सकते हो। VIKAS ECOTECH के क्यू वन नतीजे मतलब जून 2022 के प्रॉफिट आउट हो चुके हैं, जहाँ कंपनी की आप सेल्स देख सकते हो 88 करोड़ की सेल्स है, जो मार्च 2022 में 83 करोड़ थी और जून 2021 में 18 करोड़ की सेल्स थी। तो सेल्स में ऑलमोस्ट 3 गुना 4 गुना का जंप हमें देखने को मिलता है। वहीं अगर NET PROFIT की बात करता हूँ तो कंपनी ने ऑलमोस्ट 1.5 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट जनरेट किया जून 2022 में, जो मार्च में 1.23 CR था और उससे पहले लॉस मेकिंग कंपनी ये थी। तो कहने का मतलब ये है कि कंपनी का प्रॉफिट काफ़ी शानदार है और NET PROFIT ऑलमोस्ट अप हुआ है 150%। ठीक है, तो अपने आप में काफ़ी अच्छी बात है कि 3 रुपये का मात्र स्टॉक है और कंपनी का प्रॉफिट लगातार ग्रो हो रहा है। थोड़ा एक बार बात करते हैं इसके प्राइस एक्शन के बारे में। रिपोर्ट आपने देख ली प्रॉफिट की, अब थोड़ा प्राइस एक्शन देख लेते हैं। तो लास्ट एक साल में स्टॉक ने जो रिटर्न कमा के दिया है 98% का रिटर्न कमा के दिया है। और मैंने आपको यही बोला था कि स्टॉक इस प्राइस में अच्छा लगता है जब 2 रुपये ट्रेड कर रहा था। स्टॉक में एक रेंज आप देखो तो बन रहा है, लगातार स्टॉक नीचे की तरफ जा रहा है क्योंकि मार्केट गिर रही थी तो स्टॉक में करेक्शन हमें देखने को मिल रही है। अब आगे की स्ट्रेटजी आपकी क्या होनी चाहिए, देखो बहुत सिंपल है। स्टॉक ने अपना जो फर्स्ट रेजिस्टेंस था ये देखो हाई, इसको रिटेस्ट कर लिया। अब ये दोबारा इसको रिटेस्ट करने जा सकता है और तो उसको तोड़ भी सकता है। तो अगर आप बाय करने की सोच रहे हो इस स्टॉक को तो मैं यही बोलूँगा अच्छा प्राइस है, लेकिन एक वेट करो अच्छे कंफर्मेशन का आने का। अब कंफर्मेशन कैसे आता है वो भी आपको चार्ट में दिखलाऊंगा। उससे पहले आप देखो कि एनएसई और बीएसई में कैसा काम स्टॉक में अभी चल रहा है। सबको पता है कि जो PENNY STOCK है आपका एनएसई में ट्रेड करता है, तो स्टॉक में 33% की डिलीवरी उठाई गई है। 11,75,000 शेयर लोग घर लेके गए, ऑलमोस्ट 35 लाख शेयर यहाँ पर ट्रेड किए गए थे। तो आपको जैसे मैंने आपको बताया कि आपको एक वेट करना है कंफर्मेशन का। अब कंफर्मेशन कैसे आता है, बहुत सारे तरीके होते हैं कंफर्मेशन लेने के। पर्सनली मैं आपको अपना तरीका बता रहा हूँ कि मैं कैसे किसी PENNY STOCK में वेट करता हूँ राइट प्राइस का आने का। देखो दो तरीके हैं, एक तरीका भी नहीं बताऊँगा, सिंपल सबसे सिंपल तरीका बताऊँगा, ठीक है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। सिर्फ आपको क्या आवश्यकता पड़ेगी एक सिंपल से चार्ट पैटर्न की।
ये सिंपल सा आपको चार्ट चाहिए, कुछ और की आवश्यकता आपको नहीं। ये सिंपल चार्ट चाहिए और चार्ट भी आपका मंथली का होना चाहिए। PENNY STOCK में मंथली चार्ट देखा करो, डेली वेली मत देखा करो, यही मैं आपको बोलूँगा। डेली अगर देखना है तो उसके लिए कुछ दूसरा सेटअप होता है जिसके बारे में अभी मैं बात नहीं करूँगा। तो मंथली में आपको देखना है और आपको ये पैटर्न ढूंढना है खासकर PENNY STOCK में, और ये पैटर्न आपको 101% हर स्टॉक में मिल जाएगा। पैटर्न क्या है, स्टॉक ने एक अच्छा खासा पंप दिखाया हो, एक रुपये से तीन रुपये हो गया हो, जैसे हमें दिख रहा है स्टॉक में प्राइस में। स्टॉक एक रुपये से पाँच रुपये तक गया, पैसा मल्टीप्लाई किया। अब उसके बाद स्टॉक के प्रॉफिट बुकिंग आने के बाद स्टॉक नीचे गिर गया, जैसा आपको दिख रहा है बिल्कुल वही दिख रहा है। तो यहाँ स्टॉक को अगर आपको बाय करना है, इधर इधर बाय करना है नीचे गिरते हुए, तो क्या तरीका, क्या लॉजिक अप्लाई करें, वो लॉजिक मैं आपको बता रहा हूँ जो मैं देखता हूँ और मैं बाय करता हूँ। देखो आपको कुछ नहीं करना है, जब भी एक स्टॉक में तेज़ी आई, ठीक है, तेज़ी के बाद स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग आती है, हंड्रेड परसेंट आती है, तो कभी भी जो पहला रेड कैंडल बनता है उसमें आपको बाय नहीं करना है, ठीक है। पहले रेड कैंडल में आपको बाय नहीं करना है, उसके बाद जो रेड कैंडल बनेगा उसमें आपको स्टॉक को बाय करना है। अब बाय कैसे करना है वो समझो। तो देखो ये रेड कैंडल बनी तो क्या मतलब मैं यहाँ स्टॉक को बाय कर लूँ, फिर यहाँ भी बाय कर लूँ, यहाँ भी बाय कर लूँ, पागल थोड़ी ना हो, इतना एवरेज कैसे करूँगा, मेरे पास पैसा नहीं है इतना, सही बात है। तो आपको क्या करना है, आपको कंफर्मेशन का वेट करना है, मंथली ब्रेकआउट के ऊपर बाय करना है। तो देखो इस कैंडल का मंथली ब्रेकआउट हुआ, हाँ या ना, नीचे कमेंट कर सकते हो आप बोलोगे नहीं हुआ। इस कैंडल का मंथली ब्रेकआउट हुआ, हाँ या ना, नहीं हुआ। इस कैंडल का हुआ, नहीं हुआ। तो मतलब अभी तक हमारा स्टॉक में एक बार भी बाय एक्टिवेट नहीं हुआ है। तो इससे प्रॉपर स्ट्रेटजी और सेटअप आपको कहाँ मिलेगा, जो आपको बताएगा कि कहाँ बाय करना है, कहाँ सेल करना है, और स्टॉप लॉस भी आपके पास, और आपकी एक अच्छी एंट्री में एंट्री होगी अच्छे प्राइस में। क्यों? क्योंकि ध्यान रखना, हम स्टॉक को गिरते हुए रेड कैंडल में बाय कर रहे हैं, ना कि बढ़ते हुए ग्रीन कैंडल में बाय कर रहे हैं। समझे लॉजिक समझना, हम रेड कैंडल में स्टॉक को बाय करेंगे ना कि ग्रीन कैंडल में। तो हमें ऑलरेडी प्राइस सस्ता मिलेगा, महँगा मिलेगा, रेड कैंडल में सस्ता मिलेगा, ठीक है, समझ गए लॉजिक क्या है। हमें प्राइस सस्ता मिलेगा और इसको बोलते हैं रिवर्स साइकोलॉजी, ठीक है। अब रिवर्स साइकोलॉजी क्या है, जो लोग स्टॉक में बायर्स बन के बैठे हैं ऑलरेडी एक रुपए के प्राइस में, वो तो बायर्स है, उनका माइंड कोई भी कन्वर्ट नहीं कर सकता सेलर बनने में, समझ आ गया, वो बायर्स है, ठीक है। लेकिन जो सेलर बन के बैठे हैं, हमें सिर्फ उनको कन्वर्ट करना बायर्स में, हम तो नहीं कर सकते, हमें सिर्फ कॉपी करनी है। तो हम क्या करेंगे, जैसे ही एक रेड कैंडल का हाई ब्रेकआउट होता है ना, तो भैया जो सेलर बन के बैठा रहता है ना, उसकी भी स्टार्ट हो जाती है खिसकनी, उसको भी डर लगना स्टार्ट हो जाता है। इसलिए वो क्या करता है, अपना शॉर्ट वाला जो भी उसने शॉर्ट किया होगा या कर रहा होगा, मन अगर बेच रहा होगा माल, वो बेचेगा नहीं माल, वो बल्कि हाई के ऊपर बाय करेगा। और यही होता है, इसको बोलते हैं रिवर्स साइकोलॉजी। और डबल इम्पैक्ट पड़ेगा बायर्स का और स्टॉक आपका पंप सीधा।
समझ आ गया? तो आपको स्टॉक अगर आपको बाय करना है तो इस महीने ऑलमोस्ट जुलाई तो निकल चुका है और मुझे नहीं लगता कि ये जून महीने का हाई तोड़ेगा, ठीक है। और इस महीने जुलाई में भी ऑलमोस्ट देखो एक रेड कलर का फॉर्मेशन हो रहा है। अगले महीने अगर ये हाई तोड़ता है, इसका हाई दस पाँच पैसे का बफर ले लेना और उसी महीने का लो आपका एसएल रहेगा। रिवॉर्ड क्या रहेगा? कम से कम one is to two, one is to three, one is to four, या फिर जैसे देखो ये हरे कैंडल बन रहे, हरे कैंडल बन रहे, इनका लो आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की तरह यूज़ करोगे। तो यहाँ अगर आपने बाय किया अक्टूबर में तो आपका जो प्रॉफिट बुक होगा यहाँ होगा ऑलमोस्ट फरवरी में। समझ आ गया? इसको बोलते हैं trailing stop loss against the candle. Against the candle मतलब एंट्री करी ग्रीन और रेड में, एग्जिट कब करोगे? ग्रीन में। तो यही तो पैटर्न है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है भाई। समझ आ गया पैटर्न, अच्छे तरीके से समझा पाऊंगा आशा करता हूँ। तो नज़रों में रखो। तो इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। आपका पैसा ट्रैप नहीं होगा, आपको अच्छी एंट्री मिलेगी। और सबसे important, we have a stop loss order, we have a stop loss, हमारे पास स्टॉप लॉस है। अगर लॉस होता है तो हमें पता है कि स्टॉक मेरा एक रुपये का लॉस है, दो रुपये का लॉस है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा पैटर्न है भाई मंथली में, और खासकर PENNY STOCK का पैटर्न है, ध्यान रखना, ठीक है। इसको चाहो आप कॉपी कर सकते हो बड़े स्टॉक में, लेकिन मैं बड़े स्टॉक में नहीं अप्लाई करता हूँ, मैं PENNY STOCK में इसको अप्लाई करता हूँ, ठीक है। यहाँ देखो चार्ट आपके सामने खुला है, कुछ करने का सकता है, कुछ नहीं भैया, चार्ट लगाओ, ब्रेकआउट हो, बाय करो, स्टॉप लॉस लगाओ, बैठे रहो चुपचाप और तमाशा देखो फिर कैसे प्रॉफिट गेन होता है, मैक्सिमाइज होता है, ठीक है। इतना इतना बेसिक फंडा है, इतना बेसिक पैटर्न है। अब इसको कॉम्प्लिकेटेड करना चाहो तो मैं इसे दो तीन इंडिकेटर घुसेड़ दूंगा, ये इसके ऊपर हुआ, इसके ऊपर बाय कर लो, तो आपको समझ ही नहीं आएगा मैंने क्या बोला। लेकिन इतने सिंपल तरीके से आपको बताया, प्राइस एक्शन यही है, इसी को प्राइस एक्शन बोलते हैं। समझ गए बबुआ? तो वीडियो को समाप्त करता हूँ। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, अगर समझ आता है, नहीं समझ आता तो नीचे कमेंट कर देना, डेफिनेटली हेल्प करूँगा जितनी मेरे से हो सकती है। चलो बाय बाय।